Hello friends, welcome back to study with Tiwari channel. कैसे हो आप सब? तो बच्चों, आज हम इस वीडियो में वह शब्द का प्रयोग किन किन स्थानों पर किया जाता है तथा किन किन सर्वनाम शब्दों में किया जाता है उसकी फुल डिटेल से इस वीडियो में पढ़ेंगे, क्योंकि आपको पता होगा वह शब्द ऐसा है जो एक से अधिक सर्वनाम, जो सर्वनामों के जो प्रकार हैं उनके अंतर्गत आता है। जब क्वेश्चन एग्जाम में आता है तो हम अक्सर कंफ्यूज हो जाते हैं कि इसमें कौन सा सर्वनाम होगा। तो मैं इसी कंफ्यूजन को दूर करने के लिए इस क्लास में आई हूँ। इसमें हम फुल डिटेल से पढ़ेंगे कि किस प्रकार से हम वाक्य में वह शब्द को पहचान सकते हैं। तो बच्चों, हम इसमें देखते हैं कि एक तो वह शब्द का प्रयोग अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम के रूप में किया जाता है। जब किसी व्यक्ति प्राणी के स्थान पर वह शब्द का प्रयोग किया जाए तो वहाँ वह अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम होता है। तो आपको पता होगा कि इस जब किसी व्यक्ति या प्राणी के स्थान पर वह शब्द का प्रयोग किया जाए तो वहाँ वह अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम होगा। तो बच्चों, कैसे आपको सिंपल सा याद रखना है कि जब अन्य पुरुष में वह शब्द आए तो उसके साथ सजीव वर्ड आएगा, ना कि निर्जीव। आपको याद रखना है सजीव। जैसे वह मेरा भाई है, तो इसमें आया हुआ भाई कैसा है? सजीव है, कोई निर्जीव तो होगा नहीं भाई बच्चों, कैसा है? सजीव। तो इसमें अंडरलाइन करके दे दिया आपको वह में कौन सा क्या होगा? सर्वनाम होगा। तो आपको करना है वह में कौन सा होगा बच्चों? अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम। दूसरा है इसमें वह मेरी गाय है, वह मेरी गाय है, तो इसमें अंडरलाइन करके आपको दे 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 या रेखांकित करके वह पे दे दे तो आपको बताना होगा इसमें कौन सा सर्वनाम होगा। तो गाय कैसी होती है बच्चों? सजीव होती है ये, तो ये किसमें जाएगा? अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम में। आया आपको समझ? तो मैं आशा करती हूँ आपको ये समझ आया होगा। आपको सिंपल याद रखना है बच्चों, जब अन्य पुरुषवाचक में वह शब्द आए तो उसमें आए हुए जो शब्द है वो कैसा होगा? सजीव होगा, सजीव होगा, सजीव होगा। कैसा होगा? सजीव। बस ये याद रखना है आपको। और अगली नेक्स्ट स्लाइड में हम देखते हैं वह शब्द के और किस किस सर्वनाम में प्रयोग किया जाता है। तब तक के लिए आप क्लास से जुड़े रहेंगे, ये नहीं कि आप बीच में छोड़कर क्लास को चले गए। लास्ट तक क्लास को देखा करें बच्चों, जिससे आपको जो टॉपिक है वो अच्छे से क्लियर हो सके। मैं आपको एक एक शब्द को बड़े अच्छे से समझाती हूँ। तो हम नेक्स्ट क्लास में देखते हैं कि निश्चयवाचक सर्वनाम में वह शब्द का प्रयोग। अब बच्चों इसमें देखते हैं निश्चयवाचक सर्वनाम में वह शब्द का प्रयोग कैसे किया जाता है। तो जब वह शब्द का प्रयोग किसी दूर स्थित वस्तु के लिए, तो बच्चों आपको पता होगा वस्तु तो कोई सजीव तो होगी नहीं, वो कैसी होगी? निर्जीव किया जाता है, तो वहां पर निश्चयवाचक सर्वनाम का प्रयोग होता है। तो इसमें जैसे डाल के दिया उदाहरण, वह मेरी, वह मेरी बॉल है। तो बॉल क्या है? निर्जीव वस्तु है एक तरह से। तो इसमें क्या होगा? वह पर अंडरलाइन करके दे दिया या रेखांकित करके दे दिया, तो वह क्या होगा इसमें बच्चों? निश्चयवाचक सर्वनाम। वह मेरी बॉल है, निश्चित करके हुए कह रहा है कि वह मेरी बॉल है। दूसरा दिया हुआ है इसमें, वह तुम्हारी कार है। तो वह तुम्हारी कार है, तो कार निर्जीव वस्तु है, कोई सजीव तो है नहीं, तो इसमें आया हुआ वह किसमें जाएगा? निश्चयवाचक सर्वनाम शब्द में जाएगा। तो मैं आशा करती हूँ आपको दोनों ये समझ आए होंगे, अन्य पुरुषवाचक में और निश्चयवाचक में कैसे हम डिफरेंट कर सकते हैं। तो बच्चों आपको सिंपल सा याद रखना है कि अन्य पुरुष में आया हुआ वह निर्जीव सॉरी सजीव कर्म के साथ प्रयोग होता है और निश्चयवाचक सर्वनाम शब्द में आया हुआ जो वह है वह किसमें होता है? निर्जीव, निर्जीव में होगा। अन्य पुरुष में सजीव में और निश्चयवाचक में निर्जीव में होगा। सिंपल है, वेरी सिंपल। तो बच्चों और भी इसके प्रयोग हैं। एक तो संबंधवाचक सर्वनाम में वह शब्द का प्रयोग किया जाता है, उसको भी देखते हैं, और एक संकेतवाचक विशेषण में भी वह शब्द का प्रयोग किया जाता है, उसको भी देखेंगे हम इसी क्लास में। तो बच्चों आप नेक्स्ट क्लास में देखते हैं। तब तक आप बीच बीच में अपने दोस्तों के लिए क्लास को, यदि आपको सेशन अच्छा लगता है तभी करना, नहीं लगता है तो मत करना, कोई ज़रूरी नहीं है। तो बीच बीच में क्लास को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब किया करें, जिससे अन्य बच्चों को भी फायदा हो सके इसमें। तो हम संबंधवाचक सर्वनाम के रूप में देखते हैं आगे। तो इसमें है सहसंबंधवाचक सर्वनाम के रूप में, जब वह शब्द का प्रयोग संबंधवाचक सर्वनाम से संबंध का बोध कराने हेतु किया जाता है तो वहाँ वह शब्द सहसंबंधवाचक सर्वनाम होता है। तो इसमें जैसे दे रखा है, जो पढ़ेगा वह पास होगा, तो जो तो इसमें होगा संबंधवाचक सर्वनाम, और वह शब्द आया है वो कैसा होगा बच्चों? सह संबंधवाचक सर्वनाम। जो, ये क्या लिखा हुआ है इसमें बच्चों? जो आया है वह जाएगा भी, जो आया है वह जाएगा भी। तो जो तो हो गया इसमें संबंध, और वह पर रेखांकित करके दिया है तो वो हो जाएगा इसमें सह संबंधवाचक सर्वनाम। तो आया आपको समझ, सह संबंधवाचक में वह शब्द आता है तो वो किसमें जाएगा? सहसंबंधवाचक सर्वनाम में। अब नेक्स्ट वीडियो में देखते हैं कि इसका लास्ट जो नियम है वो किसके साथ होता है, वह शब्द का। तो बच्चों वो होता है, आपने पढ़ा होगा संकेतवाचक विशेषण या सार्वनामिक विशेषण में भी वह शब्द आता है, उसको आप कैसे पहचानोगे यदि वाक्य में आता है तो, उसको भी देखते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट स्लाइड में। तो सार्वनामिक विशेषण के रूप में या इसको बोल सकते हैं हम संकेतवाचक विशेषण के रूप में। जब वह शब्द का प्रयोग संज्ञा के तुरंत पहले किया जाए, अर्थात जब वह शब्द के तुरंत बाद कोई संज्ञा शब्द प्रयुक्त हो तो वहाँ सार्वनामिक विशेषण होता है। तो आपको पता होगा सार्वनामिक शब्द बना किससे है? सर्वनाम प्लस एक से क्या बना है? सार्वनामिक। तो नॉर्मल सी बात है, इसमें सर्वनाम आएगा। वह पुस्तक पढ़ो, तो देखो इसमें पुस्तक क्या है बच्चों? संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा। तो जब वाक्य में सर्वनाम के तुरंत बाद संज्ञा पद आए या शब्द आए तो उससे पहले आने वाला वह क्या होगा बच्चों? सार्वनामिक विशेषण होगा। कहीं इसको आप वह यह पढ़ करके कहीं इसमें सर्वनाम कर दें, नहीं, इसमें क्या आएगा बच्चों? सार्वनामिक विशेषण। अगला एग्जाम्पल है वह कुर्सी उठाओ, तो कुर्सी क्या है बच्चों? संज्ञा, और संज्ञा के जस्ट पहले क्या आया, आया हुआ है इसमें? वह, तो वह क्या होगा इसमें? सार्वनामिक विशेषण। अगला है इसमें बच्चों वह लड़का है, तो लड़का क्या है? संज्ञा, और संज्ञा से जस्ट पहले आया है वह, तो वह क्या होगा? सार्वनामिक विशेषण। तो मैं आई होप आपको ये सारे जो एग्जाम्पल हैं, जो प्रकार हैं वह शब्द के, वो समझ आए होंगे, ऐसी मैं आपसे अपेक्षा करती हूँ। यदि फिर भी आपको कोई भी डाउट है तो बच्चों आप कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हो, या तो फिर मैं आपको वहीं रिप्लाई दे दूंगी, या नेक्स्ट वीडियो में हम उस, उस जो भी आपका डाउट है उसको क्लियर, क्लियर, क्लियर कर लेंगे। तो क्लास से जुड़ने के लिए थैंक यू सो मच। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में बच्चों, तब तक के लिए bye bye and and take care. <clears throat> आप अपना ध्यान रखिएगा और पढ़ाई को सुचारू रूप से चलाना बच्चों, कहीं छोड़ दें बीच में, छोड़ने से पढ़ाई बाधित हो जाती है, फिर हमें उसको रिकवर करने में टाइम लगता है। इसलिए आप कंटिन्यू रखें अपनी पढ़ाई को, क्योंकि बोर्ड एग्ज़ाम मार्च में होने वाले हैं तो आपके पास टाइम भी नहीं है, इसलिए आप पढ़ते रहें। मिल तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।